हेलो वर्वान स्वागत आप सदीका इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एक और नई पीडिएफ लेखा है जो है इन और गेनिक केमेस्ट्री भाई हुई एन टीटर हुई कीटर का नाम आपने सुनाओगी देखते हैं इस बुक के अंदर क्या-क्या खास बाते हैं तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले कंटेंट की बात करें तो मेंली बुक जो है वो इन और गेनिक के अलग अलग टोपिक के बारे में बात करेगी तो जो इसके पहले थ्री इतने जदे इंपोर्टर नहीं है एक दम बेसिक से इन्होंने बता रहे है जो आप किसी और बुक से ही पढ़ सकते हैं और किसी भी एक्जाम को पेंट ओफ्यू से यहां से पढ़ना जो इतना फाइदेमन नहीं रहेगा बात करते हैं जैसे यहां पे नहोंने बाट इस इन बूदर भूर्च कड़ेगी तो मतलु इन तीन जो चैप्टर हैं फिर्ट जो त्रि चैप्टर हें उनको आप एक्डम स्किफ कर सकते हो next content की बात करें तो next content इसका 4th chapter जो वो काफ़ important है मैंने जो भी important chapter थे उनके सामने ऐसे star लगा दिया ताकि आप किसी भी exam के लिए इनको एक बार यहां से जरूर देख लीजिए आपको जरूर से जरूर फाइदा ने लेगा 4th chapter जो है इसका वो है ionic compound ionic compound के बारे में आपको मेलेगा उनकी bonding क्या है lattice energy, lattice energy execution बहुत आते हैं, size का effect क्या होता है इस तरीके से मतलो यह वाला portion यहां से काफ़ी important होने वाला है उसके बाद covalent bond इतना important नहीं है अगर यहां से इसका उसके बिगर सकते हैं उसके बाद structure and reactivity of molecules थोड़ा बहुत important है, देख सकते हैं इसके बाद next जो chapter है, इसका 7th chapter solid state, काफ़ी important है एक दमच्छे से इन्होंने इसके इंदर दे रखा है जरूर से जरूर आपको यहां से इसको करना चाहिए next chapter इसका chemical forces chemical forces में लो जितने भी अलग-लग type की chemical forces यहां आप एक बार उनका जो review है, वो यहां से ले सकते हैं next अगर बात करें, तो next अपना acid-based chemistry net के point of view से काफ़ी important है तो आप यहां से acid-based chemistry को देख सकते हैं उसके बाद बात करें, echoes और non echo solvents की तो वो भी important है वो आप इन्होंने यहां पर इखटा दे रखा है यहां से नहीं तो फिर जो मैंने एक अजय कुमार की पीड़े पहले दे रखी हूं वहां से कर लो sufficient है, उसके अलावा मैं समझता है, coordination chemistry के लिए सरफ अजय कुमार पढ़ो और इसको question करते हो, different different coaching institute के अगर आप question कर रहुए आप किसी बुक की जरूरत नहीं पढ़ने वाली, उसके अलावा इसके अंदर देखिये some descriptive chemistry of the metal छोड़ भी सकते हो, आप यह वाला portion इतना important है यहां पे एक छोटा सा portion जो रहेगा वो रहेगा of F block element, जो net के point of is important है आप वो इससे कर सकते है उसके बाद organometallic chemistry, organometallic chemistry इसके अंदर काफी अच्छी है लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि organometallics के लिए जो कुमार की जो book है उन्होंने उसके अंदर अलग अलग जो है chapter के अंदर divide कर के लिए रखा तो वो काफी अच्छी है इस book से तो आप वहां से कर सकता है अब देखिए इस book के अंदर जो एक important chapter हुआ है inorganic chain, rings, cases and cluster इसके अंदर आपको different, different जो इनorganic के compound है उनका एक particular chapter बनाके नोली यहाँ पर दे दिये कि chain, ring और cluster इनके बारे में आप यह वाला topic यहाँ से कर सकते है next अगर बात करें तो next chemistry of halogen and noble gases यह यहाँ से कर सकते है otherwise अगर आप करना चाहें तो जेडी ली है वहाँ से कर ले नहीं तो अपनी 11-12th की NCRT है वो sufficient है जो main block chemistry उसके लिए उसके बाद periodicity, periodicity भी ठीक ठाक साई इतना ज्यादा नहीं है उसके बाद जो 19th chapter इसका है वो काफ important ब inorganic chemistry के लिए अजे कमार भी पढ़िएगा और साथ ही साथ जो हुई कीटर है वो भी पढ़िएगा क्योंकि इसके अंदर by inorganic chemistry के कुछ advanced portion हो वो काफी अच्छी है यहाँ पर तो बुक के अंदर बस इतने ही chapter थे लेकिन chapter जो हूँ काफी important है एक मैंने यहाँ पर sample page दिखान total learning के इन्होंने सारे concept एकदम अच्छे से समझा रखें और जैसा है मैंने जिन chapter के उपर star लगा रखें उनको आप जरूर से जरूर पढ़ेगा आपको देखना उसका impact जो हो आने वाले question paper के अंदर आपको देखने को बिलेगा कौन्स के हैं इस book की जो कमी है वो है इसके अं के अंदर क्या है उन्होंने chapter wise जो है उसके पिछह उन्होंने objective question दे रखें उससे आपकी practice हो जाती है लेकिन यहां पर इन्होंने सरफ text दे रखा है कोई question नहीं दे रखा है तो यह कमी है इसके दूसरा condensed text लाक को बहुत सारा text टेक्स देखने को लगा आप पढ़ पढ़ के होते रहोगे तो लेकिन कुछ हाला कि पूरी बुक पढ़ ने कि जड़रत नहीं है आप कुछ कुछ जो गिने चिने टोपिक हुआ हैं से कर सकते हैं इस बुक को डाउनलोड करने के लिए आप description box में जाएगा वहां पे आपको इसका link में लेगा वहां से आपको redirect करके दूस को सब्सक्राइब करेगा थैंक यू